हाँ जी नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। मैंने एक वीडियो डाला था अभी अभी जीएसटी के ऊपर, जिसमें कई लोग आ गए थे, भक्त लोग जो कि नहीं समझते हैं कि कैसे टैक्सेशन होता है, जीएसटी का क्या मतलब होता है, वो मैं आप लोगों को समझाने आया हूँ। हर चीज़ के लिए समय निकालना पड़ता है, आप लोगों के लिए समय निकालूंगा मैं हरदम, इस बात का इस बात की गारंटी रखिए, चाहे मुझे ऑफिस छोड़ के जाना पड़े। मैं एक दुकान पे आया हूँ जहाँ पे इसके अंदर हर एक तरह का सामान मिलता है, हर चीज़, और उनके जो दुकान मालिक है मैं उनसे भी बात करूँगा, जो कि अपने इसके पाकिस्तान के दुकान मालिक है और हमारे स्टोर के बहुत ही नज़दीक है ये। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ पे कैसे होता है टैक्सेशन, ये समझने की कोशिश करिए। जितने भी, चलो you know let's do one thing, let's pick up the cold drinks number one. आप सबसे पहले ये दे, देखिएगा, यहाँ पे अमेरिका के अंदर कोई भी चीज़ के ऊपर प्राइस नहीं लिखी रहती है, जैसे अपने इंडिया के अंदर होता है, इसके अंदर एम आर पी होती है। मैंने ये बॉटल उठाई, इसके अंदर कहीं भी आपको एम आर पी नहीं दिखेगी। ओके, अब ये चीज समझते रहिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। एम आर पी नहीं लगती, इनको जो पैसे में अपना माल बेचना है बेचेंगे। आगे खुद आपको वो समझाएंगे राज जी, जो कि कराची से है, कि कैसे टैक्सेशन होता है। पानी के ऊपर यहाँ पे कोई टैक्स नहीं है। वुमन का ये ये पैड्स हैं, ये वुमन के पैड्स है, सैनिटरी पैड्स पे कोई टैक्सेशन नहीं है। दवाइयों पे को, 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 कोई भी टैक्सेशन नहीं है। कॉन्ट्रासेप्टिव जो लगे हैं यहाँ पे, कॉन्डम्स पे कोई भी टैक्सेशन नहीं है। They are no, they are tax free. और कितना टैक्स है सब पे ये बाद में बताऊंगा। ये बियर लगी हुई है हर तरह की, इन्होंने अपनी प्राइस लगा रखी है नाइन ट्वेंटी नाइन छह कैन की। ये इनकी अपनी प्राइस है, जो लाइट कंपनी है पिल्सनर, उसकी प्राइस नहीं है। ये अमेरिकन बियर्स हैं जो भी है, बड लाइट है, ये नाइन ट्वेंटी नाइन के सिक्स can बेचना चाहते हैं। ये दूसरी दुकान पे ग्यारह ग्यारह डॉलर में मिलेंगे, किसी में छह में मिलेंगे, किसी में nine twenty nine. You need to make a competitive market first of all, okay? You cannot just charge G S T at randomly on you know different things. ये वाइन रखी है यहाँ पे, कोई भी वाइन के ऊपर आपको यहाँ पे वो नहीं दिखेगी प्राइस, कोई भी एम आर पी नहीं होती है यहाँ पे, देख लीजिएगा, there is no M R P, okay. और भी प्रोडक्ट्स देख लेता हूँ मैं, अलग अलग आपको दिखा देता हूँ। ये कोल्ड ड्रिंक्स रखे हुए हैं, ये इनकी प्राइस है थ्री फोर्टी नाइन, ये बेच रहे हैं थ्री फोर्टी नाइन पे, ये eight point two five percent flat charge करेंगे और कुछ नहीं है। ये अपने वन फोर्टी नाइन की बॉटल है, बॉटल के ऊपर कोई भी टैक्सेशन नहीं होगा, कोई भी प्रोडक्ट के ऊपर नहीं लिखा रहता है यहाँ पे कोई भी एम आर पी। तो सबसे पहली गलती ये इंडिया की कि इंडिया में आपको ये हटाना पड़ेगा M R P system. It needs to be a competitive market. बिना कॉम्पिटिशन के आप टैक्सेशन जो आपने खड़ा करा है वो कभी भी नहीं चलेगा। और क्यों नहीं चलेगा, ये जब राज भाई अभी आएंगे, अभी उनकी दुकान में कस्टमर्स हैं, वो कस्टमर से फ्री होके वो अपनी हेल्प करेंगे समझाने के लिए क्या है। अब जिसके समझ में आ जाए उसके आ जाए, जिसके नहीं समझ में आएगी उसके तो वैसे ही कुछ समझ में नहीं आने वाला। तो मैं उन लोगों के साथ दिमाग नहीं खपाना चाहता अपना। ऑटोमोबाइल के ये सामान पड़ा है, ऑयल पड़ी है, ये सब चीज़ें, ऑयल वॉयल पड़ा है, इसके ऊपर भी एम आर पी नहीं होती है, आप देख लीजिए, कोई भी एम आर पी नहीं होगी। और बाकी कोई भी अमेरिका में किसी से भी पूछ लीजिएगा आप कि एम आर पी नहीं होती है, अपनी अपनी प्राइस में माल बेचा जाता है। पानी के ऊपर कोई भी टैक्सेशन नहीं है, दवाइयों के ऊपर कोई भी टैक्सेशन नहीं है। जितने भी वुमन के इसके हाइजीन प्रोडक्ट्स हैं, कोई भी टैक्सेशन नहीं है। कॉन्डम्स पे कोई भी टैक्सेशन नहीं है। ये दवाई पड़ी NyQuil, there is no tax on it. Okay, हाँ राज भी आप हो गए फ्री? मैं आपसे दो चार सवाल पूछना चाहूंगा, ये कैसे, क्यों अपना इजी है आपके? आ, मैं आपसे सिगरेट खरीदता हूँ या कोई भी चीज खरीदता हूँ, उसके ऊपर कितना टैक्स आप चार्ज करोगे? Flat
Flat eight point two five
कितना चार्ज करोगे? Eight point two five flat tax charge करोगे, राइट?
percent flat tax हर आइटम।
अब आपके पास आपकी छोटी दुकान है in comparison to the other shop, मगर फिर भी आपके पास जो बैकअप है यहाँ पे, जो सॉफ्टवेयर आपको दे रखा है, उससे आपको ईजी होता है। मैंने ये चीज खरीदी, आपकी पांच चीजें रखी है अगर ऐसे सामान, तो अलग अलग टैक्सेशन होता है क्या कि आप एक के ऊपर ये चार्ज करोगे?
नहीं, tax taxable item eight point twenty five, non taxable non taxable.
सब taxable. अच्छा, ब्रेड पे कोई टैक्स है?
ब्रेड में नहीं है, दूध नहीं, वाटर नहीं,
दूध पे कोई टैक्स है? वाटर नहीं, दूध नहीं, और कौन सी चीजों पे टैक्स नहीं है?
मेडिसिन नहीं, मेडिसिन नहीं, food food item, most of the food item not food item जी है नहीं है जी है,
जितनी मेडिसिन नहीं है और most of the जितना खाने पीने का सामान है उस पर टैक्सेशन नहीं लगता। तो eight point two five percent अपना फ्लैट टैक्स है यहाँ पे।
फ्लैट टैक्स।
चाहे आप सिगरेट खरीदो, चाहे आप इसके कॉन्डम खरीदो, चाहे आप बियर खरीदो, चाहे आप इसके अंदर, अच्छा आपके जो ये गैस स्टेशन बना हुआ है, आपका पेट्रोल पंप, इस इस पे कितना टैक्स है आपके पेट्रोल पे?
बियर खरीदो जी या बियर खरीदो, गैस गैस का जी eight point two five
Eight point two five. जो सामने पेट्रोल पंप है, मैं देखता हूँ कि आपके जो इस, इसके अंदर जो सामने पेट्रोल पंप है और आपके पेट्रोल पंप की प्राइसेस अलग अलग है, तो ये क्यों है प्राइसेस? जैसे इंडिया और पाकिस्तान में तो एक ही प्राइस होती है, ये कॉम्पिटिटिव मार्केट है।
नहीं, ये तो कॉम्पिटिटिव मार्केट है ना, कंपटीशन मार्केट है ना
तो मतलब आपने अगर कोई यहाँ पे पेट्रोल अगर आपने निकाला कि जैसे अभी की प्राइस इस, इसके अंदर चल रही है दो डॉलर पर गैलन, सामने वाला दो डॉलर पच्चीस सेंट पर गैलन बेच रहा है, मगर टैक्स सब बराबर देंगे एट पॉइंट टू फाइव।
जी जी, टैक्स बराबर देना
वो अपने प्रॉफिट पे काम कर रहा है, वो अपने प्रॉफिट, जो प्रॉफिट हो रहा है उस पर टैक्सेशन हो रहा है, राइट?
जी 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 जी
अभी इंडिया में क्या हुआ है राज जी कि हर हर एक प्रोडक्ट पे अलग अलग टैक्स कर दिया। एक तो उनके पास बेसिक्स और फंडामेंटल्स नहीं है, उन्होंने कभी भी इस जो होता है ना, इसको कोई भी इम्पैक्ट को नहीं करा पहले इवैल्यूएट कि इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा। यहाँ पे ज़्यादा एजुकेटेड लोग हैं, यहाँ पे ज़्यादा अपने जितनी भी सॉफ्टवेयर है वो बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है विद ऑल these thing. आपकी भी ट्रेनिंग होती है, आपको जब यहाँ पे कोई भी आदमी बेचने आता है आपके प्रोडक्ट्स चेंज होते रहते हैं।
जी,
अगर आपके प्रोडक्ट्स इस तरह चेंज होते रहे तो आप तो बिल्कुल ही you will go mad कि एक दिन ये प्रोडक्ट है, एक दिन ये प्रोडक्ट है, ऐसे कैसे मुश्किल हो जाएगा, इम्पॉसिबल, राइट?
बहुत वो तो मुश्किल हो जाएगा
और एकदम से आपके यहाँ पे पांच सात ग्राहक आ जाएं तो आप उनको कैसे हैंडल करोगे?
जी
समझो मैंने ये ली अपने, एक ने एक, एक ने आपका ये सिगरेट का ये लिया, लाइटर लिया। अब सिगरेट के लाइटर पे भी कोई भी एम आर पी नहीं है।
नहीं, वो तो कुछ
सबसे बड़ी बात ये एम आर पी नहीं है यहाँ पे कोई भी, राइट? वो इंडिया पाकिस्तान में एम आर पी होती है, करेक्ट? तो उसके अंदर ये सारा कंफ्यूजन होता है। ये हो गया कि आप किसी का किसी का बिजनेस कंट्रोल कर रहे हैं, अगर किसी को एम आर पी दे रहे हैं तो। आज आपने कोई सामान बेचा तो आपका हक है आप कितने में भी बेचो सामान, उसके बाद जो आपने प्रॉफिट किया उसके ऊपर आप eight point two five percent tax दे दो।
टैक्स
ये ऑल ओवर टेक्सास यही है, state state tax eight point two five है, राइट?
जी
आपको और कोई चीज, अच्छा ये ये भी आपने लगा रखा है इस, इस, इसके अंदर जो भी है, आ, आपने कसिनो की मशीन भी लगा रखी है, ये कसिनो पे कितना टैक्स होता है इसके प्रॉफिट पे कितना?
कैसीनो का डिफरेंट है क्योंकि ये गैम्बलिंग है, गैम्बलिंग है।
ये गैम्बलिंग है तो गैम्बलिंग पे कितना टैक्स है यहाँ पे?
मेरे हिसाब से फोर्टी परसेंट होगा या क्या, मुझे इसका इसका exactly पता नहीं है।
चालीस percent tax on gambling money, right? जो आपने पैसा जीता, जैसे ये आपकी इतनी सारी लॉटरीज होती है सारी, तो इसके ऊपर टैक्स कितना होता है?
जी
किसी ने दो हजार की लॉटरी जीती तो उसको कितना पैसा मिलेगा?
जी दो हज़ार में इसका जो स्टेट का डिफरेंस है इस, इसमें से थर्टी फाइव थर्टी फाइव या बत्तीस टू पैंतीस परसेंट कितना है वो
स्टेट नहीं, अपन स्टेट ऑफ टेक्सास की बात कर रहे हैं, कितना? पैंतीस परसेंट लॉटरी पे। बट जितनी दवाइयां, खाना पीना और ये सब टैक्स फ्री है, इधर कोई टैक्स नहीं है, राइट?
टैक्स नहीं है। जी हाँ,
अपन अच्छा, यहाँ पे कपड़ों पे भी टैक्स नहीं है, कई दुकानों पे there are no taxes on clothing. एक मंथ अपना आता है ना, जब टैक्स फ्री मंथ आता है यहाँ पे, पूरा महीना कोई टैक्स चार्ज नहीं करता स्टेट, सबके लिए सब चीज फ्री है।
आता है, वो भी आता है। जी हाँ, सही है।
गाड़ियों पे भी eight point two five percent है जो गाड़ियां अपन खरीदते हैं।
जी जी हाँ, वो टैक्स का सिस्टम तो
तो मतलब ये है कि गाड़ियां खरीदो आप, या आप ब्रेड खरीदो, या आप आ, आ, इसके अंदर कॉन्डम खरीदो, okay, there is one tax eight point two five percent flat. Business जितना इजी रखेंगे ना आप लोग, उतना बिजनेस करने में मजा आता है, और जितना बिजनेस करने में आएगा मजा, उतना ही पैसा आएगा। अभी क्या हुआ है, पहले तो डिमोनेटाइजेशन से आप लोगों का पैसा रोक दी गया, अब जीएसटी से जो पैसे का जो टर्न अराउंड था, जितने हाथ वो घूम रहा है, वो हाथ घूमना बंद हो गया। एक ही चीज को अगर एक आदमी पांच बारी बेच रहा है, पांच आदमी एक ही चीज को बेचते हैं, तो टैक्स गवर्नमेंट के पास ज्यादा आएगा, क्योंकि हर एक ट्रांजैक्शन के ऊपर उसको टैक्स मिलेगा। अगर हर एक ट्रांजैक्शन ही नहीं होंगे तो टैक्सेशन नहीं होगा, it's going to go flat. Okay, तो Mister Arun Jaitley is wrong in this, the B J P is wrong in this. Anybody आज की तारीख में, चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो कोई अर्थशास्त्री हो, मुझे समझा दें कि ये टैक्सेशन की पॉलिसी क्या है। ये जो टिश्यू पेपर के बंडल है, इसके ऊपर कितना टैक्स होगा राज भाई? टैक्स फ्री है। तो बेसिक इसेंशियल्स जो लाइफ के होते हैं उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं है।
कोई टैक्स नहीं।
खाना हो गया, दूध हो गया, आ,
जी हाँ, जैसे प्रोसेस फूड जैसे रेस्टोरेंट फूड में होता है ऐसा, वो दूसरी बात है।
हर वो होगा, रेस्टोरेंट फूड ठीक है, वो तो प्रोसेस्ड हो गया, बट ऑल these, हाँ, बेसिक चीज पे नहीं होता।
लग्जरियस ऐसे प्रोसेस करना basic, जैसे आप बोले ना, बेसिक चीज में नहीं होता, बेसिक चीज में नहीं।
तो I hope people are clear in this. और जो भी बीजेपी वाले हैं मेरे भाइयों, समझने की कोशिश करो, इतनी अंधभक्ति अच्छी नहीं होती है जितनी आप लोग अंधभक्ति दिखाते हैं, क्योंकि आपको भी इफेक्ट करेगा ये। आपकी सरकार डेढ़ दो साल पांच साल चलेगी, देश अभी भी चलेगा हजारों साल। तो अपनी जो बेवकूफी और जालियत बातें जो होती है ना, वो मेरे यहाँ पे आके मत लिखा करो, क्योंकि मैं हरदम हर चीज का मैं समझ सोच के करता हूँ कि उसके बाद मुझे कैसे आपको समझाना है। मेरे पास हर चीज का काउंटर होता है, मैं आपकी तरह बेवकूफ आदमी नहीं हूँ, ठीक है। और दुनिया देखी हुई है, जो भी जितने भी बीजेपी वाले हैं वो पहले दुनिया के चक्कर लगा के आए, उसके बाद बात करें क्या होता है। ये यहाँ पे बैटरियां पड़ी है, इसके ऊपर भी कोई टैक्स नहीं है क्योंकि ये बेसिक एसेंशियल्स में आता है। मैं बाहर ले जाके आपको दिखा देता हूँ इस, इसके अंदर गैस स्टेशन का भी कि कैसे चलता है गैस स्टेशन। ओके राज भाई, thank you so much, thank you so much for your help. मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, ये गैस है शेवरॉन का, आगे लिखा हुआ है ये देखिए, ये इनका पेट्रोल पंप है, इस पे two point two one percent per gallon, per gallon मतलब लगभग चार लीटर, दो दो डॉलर इक्कीस सेंट, राइट। और इसके सामने एक और पेट्रोल पंप है, उस पर टू फिफ्टी फाइव लिखा है, ओके। तो दोनों पेट्रोल पंप अलग अलग अपनी प्राइस पे माल बेच रहे हैं, मगर टैक्स फ्लैट eight point two five percent देंगे। तो ये बात अपनी खोपड़ी में फिट कर ले, जितने भी रसगुल्ले हैं, जितनी जितना दिमाग हो ना उतना ही दिमाग लगाया करो, नहीं तो ये चीज़ मैं साबित करता रहूँगा कि बेवकूफ़ों की लोगों की सरकार ही बेवकूफ़ होती है, ठीक है। और समझने की कोशिश करो, अगर अमेरिका से आगे निकलना है, अगर नहीं निकलना है तो वहीं पे पड़े रहो जहाँ पे पड़े हो तुम लोग गली कूचों में। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। और भी किसी को अगर कंफ्यूजन हो तो जीएसटी का मैं और भी बड़ा आपको समझा सकता हूँ, और अरुण जेटली साहब आपको भी समझा सकता हूँ, क्योंकि आप उस आवाम को समझा रहे हैं, भोली आवाम को जिनको खुद नहीं पता। और मेरा यही किरदार होता है कि मैं वो भोली आवाम को बताऊं कि दुनिया कैसे चल रही है, जिससे आप लोगों से वो लोग सही सवाल इसके अंदर कर सके। मैं कोशिश करता हूँ, ये चाइनीज़ रेस्टोरेंट है, इनसे भी जाके पूछने का, खुला होगा तो मैं जाऊँगा, तो मगर आप लोगों को मैं दिखाता रहूँगा कि क्या होता है क्या नहीं होता है। तो ये बंडलबाजी की बातें करना बंद कर देना मेरे अपने वीडियोस पे, क्योंकि मेरे पास हर चीज़ का काउंटर होता है, ठीक है। अभी तो इतनी तमीज़ नहीं है, ये हैंडीकैप पार्किंग है, यहाँ बेचारे कोई गाड़ी नहीं खड़ी करते हिंदुस्तान में, तो यहाँ भी गाड़ी खड़ी करके चले जाए दो मिनट में। चलिए, ये वाला तो रेस्टोरेंट अभी बंद है, ये तो खुलता है डिनर के टाइम पे, मगर मेरा ये वीडियो पहुंचा दीजिएगा आगे तक। अब इनके मुंह पे चिपकाओ सब लोगों के, अरुण जेटली को टैग मारो सबके सारे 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 जितने भी मैसेज आ रहे हैं उस पर अरुण जेटली को हैशटैग मारिए इमीडिएटली, और उनको समझाइए कि ये होता है। Okay, thank you so much.